नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, अगर आप लोग भी एक EPS 95 pension धारक है तो आप सभी पेंशन धारकों के लिए एक अच्छी खबर है, गुड न्यूज़ है। क्योंकि दोस्तों, लोकसभा में सुप्रिया सुले और छत्रपति साहू जी ने पेंशन का मुद्दा उठाया है। तो एक ये न्यूज़ आर्टिकल के माध्यम से मैं आप लोगों को जानकारी देना चाहता हूँ। जैसा कि दोस्तों, आप लोगों को पता ही है कि EPFo के अंतर्गत आने वाले एम्प्लॉयज pension scheme 95 को लेकर लोकसभा और राज्यसभा में लगातार पेंशन का मुद्दा उठ रहा है। वही पक्ष हो या विपक्ष हो, सभी EPS 95 को लेकर सक्रिय हैं। एक और जैसा कि आप लोगों को पता है कि भाजपा की सांसद हेमा मालिनी ने खुद पेंशनर की मुलाकात पीएम मोदी से करवाई है। वहीं कई विपक्ष के नेताओं ने पिछले दिनों लोकसभा में EPS 95 न्यूनतम पेंशन वृद्धि पर सवाल पूछे हैं। महाराष्ट्र के बारामती से एनसीपी की सांसद सुप्रिया सदानंद सुले ने 6 अगस्त को लोकसभा में EPS 95 pension का हक देने की मांग सरकार से की है। साथ ही Epfo के अंतर्गत आने वाले 70 लाख से ज़्यादा पेंशनर लिए न्यूनतम पेंशन में वृद्धि की मांग की और पेंशनर का दर्द सदन में पटल पर रखा। आपको बता दें कि सांसद सुप्रिया सुले जी ने लोकसभा में पहले भी इस मुद्दे को तीन बार उठाया है, लेकिन अभी तक EPS 95 pension धारकों की मांग पर सरकार की ओर से कोई ठोस कदम नहीं उठाया गया है। जैसा कि दोस्तों आप लोगों को पता ही होगा कि पिछले दिनों 31 जुलाई को जंतर मंतर पर पेंशन धारकों ने धरना दिया था, जहां पर 12 सांसदों ने इस आंदोलन को अपना समर्थन दिया था, जिसमें से एक सांसद छत्रपति शाहू महाराज जी भी थे। उन्होंने वादा किया था कि वह लोकसभा में EPS 95 pension का मुद्दा रखेंगे। उसी वादे के अनुसार उन्होंने 6 अगस्त को लोकसभा में सदन के पटल पर EPS 95 pension का मुद्दा रखा। EPS 95 pension धारकों के लिए न्यूनतम पेंशन वृद्धि और उसे महंगाई भत्ता से जोड़ने की मांग की। चलिए अब बात करते हैं कि EPS 95 pension धारकों की मांगें क्या-क्या है। तो दोस्तों, EPS 95 pension धारकों के न्यूनतम पेंशन को 1000 से बढ़ाकर पचहत्तर सौ रुपये किए जाए और उस पर महंगाई भत्ता भी दिया जाए। सभी पेंशन भोगियों और उनके परिवारों को मुफ्त मेडिकल सुविधा दी जाए। सुप्रीम कोर्ट के आदेशानुसार उच्च पेंशन का लाभ दिया जाए। योजना में शामिल नहीं हो रहे ऐसे पेंशन धारकों को कम से कम पाँच हज़ार रुपये पेंशन दिए जाए। तो दोस्तों, ये मांगे हैं EPS 95 पेंशनरों की और इस मांगों को अब सुप्रिया सुले जी ने और छत्रपति शाहू महाराज ने लोकसभा में इस पेंशन को लेकर सवाल उठाए हैं। तो दोस्तों, आप लोगों को जानकारी कैसी लगी? जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।